नो पहां। वीकौंपार्ट फर्स्ट एमडेस अनुबस्टी के सिलेवुस में भार्ट में आर्थे पर्यावन। टेपर का अंत्रगा चुह पहले चेप्टर है आरथे पर्यावन, आर्थे और भार्याथ के आर्थे पर्यावन। ठिपक पिछे वीडियो में ba पिछे वीडियो में भालत के आर्थि प्रावन को प्राथ कर दो निठिरी धन करInt से उन्हें आज इस वीडियो में जो हम सतने गते ग Zuschauer रहे हैं उसमें है है एंगीन के बहुत किशा पर ना पर गज़ा करें स्वाइल के लिए ने खाटेंशा है है ट्रॉक ज़ू साम के लिए शहुट संदीट परते हैं जिसे राष्ट में मुद्र बज़ास सत्रय होगा चैयर तराक बिक्षित नहीं है कि आप अलब का इस देश में, कंसे भी नहीं करते हैं तो जिस राष्ट में इस्टो एक्षेंज आधिक होंगे, CR बाजार जितना विक्षित होगा, उतना ही ज़्यादा देश में आर्थिकृतिन का विकास होगा, क्योंकि कोई भी जो बनाई कमणी खुलेगी, पॉब्लिक कमपनी उसको पूझी प्राफ करने के लिए बाजार में अपने अंच्पत्र विषने पड़ेगे, और बाद में भी डिवेंचर्स यार दूसे जो टूल्स हैं, उनके बाद में से पूझी प्राफ करने के लिए एक पूझी वादा लिदी विक्षित होगा, तो देश में आर्थिकृत्र दिया जादा होएंगी, इसके बाद नेक्स्ट बाद लेते हैं हम लीगल कर्निशन, रैदानिक फरिस्तितियां, लीगल कर्निशन, भारत में लोकतंक्र है, सम्वीदान हैं, भारत के सम्वीदान हैं, भृमकार के मौड़िक अधिकार के दिये हुए हैं, कट्टे के दिये हुए हैं, लेकिन भारत में बिजनेस से संबंदित, उद्यों से संबंदित, बहुत सारे नियों कानून बना रखे हैं, आईकत्र कानुन हैं, इस बहुत सारे भारत सरकार के दोरा उद्य धंद को गयाफ़ा को नींत करने के लिए कानूँ हूँ अब हम आयकर्ता ही जंक लेते हैं यहीं आयकर्त की बहुंजदा होगी तो लोग आयकर्की चोरी करेंगे लोगों नहीं देंगे जैसे पहले माले 85% इंकम देज हें तो लोग कर्की चोरी परावा ज़ाद होता है सब्सक्राइब करते हैं और जो पहले वेट मोट वेट इन कामनाफसर किया और आजकल तो एक पूरे देश में सब्सक्राइब करते हैं तो इससे भी व्यापार उद्धे दुनों का विकास होगा और आपते गतिक दियां ज्यादा पनते हैंगी कहने कार से हुआ कि जितनी ज्यादा लेकल कंडिशन्स होंगी जितने प्रिटीबंद होंगे उतना व्यापार के उपर विपित्वा जाएगी या सुभीदा जनलब बनाए जाएगा उतना व्यापारी उद्ध्योपतियों को लाब होगा तो वह अपना बिजनिस आसानी से कर सकते हैं इसके बाद हम लेते हैं व्यापार चक्र ट्रेड साइके व्यापार चक्र का अर्थ है तेजी और मंदी कभी तेजी की स्थिति होती है और कभी मंदी की स्थिति होती है और तेजी मंदी दोनों ही खराब होती है तेजी में क्या होगा कि व्यापारियों को उलाब होगा लेकि सामन जिंता को नुक्सान होगा मंदी में उद्योपतियों को नुक्सान ह तो दोनों इस्तिति खराब है यह ज़ादा तेजी होनी चाहिए नहीं बहुत जबाया देद्धि विकास हो और नहीं पड़ेगा और इसके बाद हम नेक्स पुंट लेते हैं यह मैंने गार में सागर बने की कोशिश की है और यह जो सब्द का इजाद किया है यह क्रिकेट में एक बॉलर तीन ख्राइवाट पर देता है वह है तेक में हमने आर को हटा करके और आई लिख दिया तो यह हैटिक और बी जोड़ दिया तो यह हमने हैटिक भी हो गया है हैटिक भी का फुन पर मारा है एल्थ, एजुकेशन, ट्रांस्पोर्ट, इंसुरेंस, कॉम्निकेशन और बैंक शेट रिंदू को हमने एक ही पुश्ट में डिस्क्राने की को सिथ है, हेल्थ, हेल्थ का मतर है कि देश में जितनी हैटिफी फैसिटी होंगी, हैटिक फैसिटी तीन चीजी चाहिए, एक तो डक्टर, और नर्सें इस्टाप चाहिए प्रिंट, एक हॉस्पिटर सुनतर ठीडियों से कर सकते हैं वाटपर वेस्टेम देखते हैं कोईड नैंटी में लोग योदि हैल्थी विस्टिच परियात मात्रा नहीं होंगी तो लोग बीमार बढ़ रहे हैं और केज़िवी परती से लिजा दिया अमेरिका जैसे राष्ट में भी लाखों की सिंख्या लोग इससे सक्रमित हो गए हैं और काकी तादात में लोग आप उसे आर्थी गत्रियों पर प्रवाबदा है और ये शन्य रूप अच्छी होंगी और कंदिस रूप से आर्टी कतिवियों पर अच्छा प्राव पड़ेगा और स्वश्थ व्यक्ति ही अच्छा काम कर सकते हैं इसके बाद देते हम अच्छी फैकल्टी होनी चाहिए और स्टुडेंट्स भी होने चाहिए इंट्रेक्टेसर पूरा होगा तो हम परियाद मात रोगे जिस राष्ट में एजुकेशन अच्छा होगा और जिस परके एज़िक समती जाएगी उसमें उसी फरकी आर्टिकतिया विश्ची होती हैं जैसे माले जी किसी रास्ट में इंजिनियरिम में वी सौट्फ्टी या इक सब्सक्राइच लोगी Bcompela को सब्सक्राइच का हव बना हुआ है ताटन्स्पोर परिवेन के साथ हम भारत में परिवेन के साहत है जितने ज़यादा विश्ट होंगी आर्टी गदिभ्यूति आप मेतर हो सभिगविन किbasis कि 도ान आधी जर्थ हांने हैं चाहत कि यह सब्सक्रण है घ्र सक्रणा के लिए पकी सटकों से तो गाउं का आटमेटिक विकास शुरूफ हो जाता है क्योंकि गाउं की जो विक्ति हैं वो सेरों से जोड़ जाएंगे और अपने अपस्टेपूर्थी जो भी खात्यान चाहिए या खाद भी जो भी सामझ चाहिए या श्वल सब्सक्राइब बेशनी है तो व्ही किसी भी राज्वे के आटके अक्रिटि जह unten यह तांसोर ही अभी महत्मोहित का अद्य करता है। उसी किसाद से प्रायथ होते अब निकाबीमा नहीं भीमा नहीं करागा या चोरी का भीमा नहीं करते हैं। उनको भी चोरी होने का आग जाने का या और उसे रिस्क लगी रहती है उसको भी जो GIC है वारत में जन्रेंशन कोपेशन की अन्य जो सक्षडी कंपनी है उनके मार्ग जन्स उनका भीमा खरवाई लेता है जब उद्द्व व्यापारी को यह पता है कि यदि कोई रिस्क हो भी जाएगी तो हमें भीमा कपनी से कोच और कोच मुआज़े मिल जाएगा तो वो निशन को सुकर कपने विवसाय कर सकते हैं किसान है फसल भीमा यूजना लगू कर रखी है तो किसान को उसे फसल यदि खराब हो जाते हैं तो इस प्रकार से बीमा कंपनियों का विवस्तर जितनी ज्यादा सुजड़ होगी उस देश में उस राष्ट में उद्यों का व्यापाता विकास होगा विदी सी व्यापार तो बिना इंसरेंस को होता ही नहीं है एक्सपर्ट इंपोर्ट दने के लिए पहले आपको इंसरेंस पॉलिसी लेनी पड़ेगी तो यदि इंसरेंस उसके लिए भारत में भारती निर्यासा कारटी वीमा निगम जो है वो एक्सपर्ट इंपोर्टर्स क संचार स्विद हैं अपने आपके ही बिजनिस हैं पहले एक सांद दूसरे संद पर उसे बेदने के लिए हम टेरी फोन है या एस्टेटी बूत हैं उनको काम ले देते हैं आज कर तो जो मोगाइल हैं नेटबर के उसी उपर किसी भी रास्ते किसी भी समय पर पाथित कर सकते है या और उसे साधन्स आगे हैं आज जो हम यह ओनलाइन टीचिंग का जो कंसेट है वो भी इस संदा शुदाओं के मार्दयम की देन है कि इस कोविड नैंटीन की महावारी के अंदगत भी जो एज बन पड़े हैं हम ओनलाइन टीचिंग के मार्दयों से घर बेटे ही इस शोली को और ने ने बहुत दिंगों का विकास हो रहा है इसके बाद वी फोर बैंक किसी भी राज्कि एविकास की अठी होता बैंक बिना बैंकों में कोई भी राश्की आरति लिगास में नहीं कर सकता है भारत में जो बैंकिंग एक स्ट्रेक्स हैं सब से उपर है आलगे व इंदोस्तान में होती है उसके पास कुछ कॉमर्सल बैंक है आर्रवी जो की ग्रामी वेक्तियों को बड़े-बड़े उद्युपतियों को रिंश रिजान देती हैं जिसे को काम कर सकते हैं हमार देश में IDBI है तो बड़े बड़े जो उद्यूपति हैं उनको इंडर्स्ट्री डर्गमेंट और इंडिया की तुर्ण को जोड़ प्रताइब की जाता है ऐसे ही माने जे हाउसिंग डर्गमेंट के लिए नेशनल हाउसिंग बैंक है या और दूसरी जो इसमाल से इंडर बैंकिंग भाचा जितना जादा सुद्रण होगा उतने जादा देश के आपके घजिदियां होंगी मोधी सरकार आने के बाद देश में बहुत्रा यूजना है या दूसरी बैंक ने बहुत सारी ऐसी यूजनें चला रखी है तो कि किसानों के लिए गरी व्यक्तियों के लि प्रिश की हैं और अधिक मात्रा में इन उद्योपतियों व्यक्तियों को रिंच सकता है तो इस प्रिकार से इस एक बिंदू में हमने 6 पॉंटों को इसमें सुनुट किया है है इस प्रिकार से ये सबी चीजें किसी भी राज्ट के आर्थिक रियान को पहलत करती है